इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले यहां पर ITI रिजल्स से संबंदित तो जीन भच्चों का अभी तक रिजल्ट जो है जारी नहीं हुआ है उनका रिजल्ट जो कब तक आएगा परमोशन वाले छात्रों का रिजल्ट ठीक है तो इससे संबंदित एक डिजीटी के आप जल से जल्ट कॉलेश से मिलके अपना अपलोड करवा ले ठीक है तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने के पहले आपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लिस सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा आपको यहां पर सारे ITI से अपर करके यहां पर लिखा ग्या है कि we are planning to declare all the result before 28 February ठीक है देख सकते हैं आप लोग यहां पर बोला गया है कि we are planning to declare all the result before 28 February ठीक है वो system के उपलोडेड है उन बच्चों के यहाँ पर बोला जा रहा है कि 28 तक जो उनका result डिक्लियर कर दिया जाएगा मतलब यह है कि अभी जो आप लोग result चेक करते हैं जब ncbt portal के उपर तो उहाँ पर आपको दिखाता होगा कि आपका cbt man marks not uploaded है इस तरह से लिखा हुई दिया तो उन बच्चों का जो यहाँ पर प्रेक्टिकल का marks जो वो update है और उनका result जो 28 से पहले तक आ जाएगा लेकिन जिन बच्चों को यहाँ पर दिखा रहा है कि आपका practical का marks यहाँ नहीं update किया गया है तो उनको यहाँ पर क्या करना है अपना marks जो वो update करवा लेना है college में ज सिस्टम के ऊपर नहीं चड़ाया गया है उनका बोला गया है कि आपका first week जो होगा March के first week में उनका result जारी हो जाएगा ठीक है तो फिलाल यहाँ पर 28 तक में जो बच्चे जिनका की यहाँ पर अभी तक नहीं आया उनका 28 तक में आ जाएगा बसरते यहाँ पर उनका ED और practical क marks जो वो system में available होना चाहिए मतलब कि ncbt portal पर चड़ाया हुआ होना चाहिए ठीक है और जिनका यहाँ पर नहीं हुआ है अभी तक update उनका first week मार्च में आ जाएगा ठीक है तो फिलाल आप लोगों को यहाँ पर idea मिल गया होगा कि जिन बच्चों के result नहीं आया उनका कब तक यहाँ पर जारी हो जाएगा तो 28 फरवरी तक आप लोग वेट किजिए 28 फरवरी तक आपका आ जाएगा और वैसे बच्चे जिनका ED practical marks अभी update नहीं हुआ है उनका आने में यहाँ पर समय लगेगा और उनका first week में उनका जारी हो जाएगा ठीक है तो आपके लिए वीडिय कि अएगा आपके लिए में